नमस्कार दोस्तों आप सबका आप सभी के चैनल एसके प्लम्बिंग वाक्स में स्वागत है दोस्तों अभी तक आपने अपना ही चैनल इसके प्लम्बिंग वाक्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाईए नीचे लाल कलर का बटन है उसे दबा कर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जो साइड में बेल आइकन है उसे दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा जिससे आने वाले नहीं वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले दोस्तों आज में फिर से आप लोग की बीच में एक प्लम्बिंग का नया वीडियो लेके आया हूँ दोस्तों हम सभी प्लम्बर भाईयों ने प्लम्बिंग के काम के लिए हर प्रकार के नल का इस्तमाल किया है अब दोस्तों जो नल होता है उनमें कई सारी विराइटी आती है हम प्लम्बर भाईयों ने एक नल लगाया होगा जिसमें लॉक लगा हुआ रहता है जिया दोस्तो उसे हम locking विपकॉक भी कहते हैं अब वह जो नल होता है दोस्तो वह हम building के नीचे लगाते हैं या फिर terrace पे लगाते हैं या फिर कहीं पर भी open area में वह नल लगा होता है जिसे कि garden हो गया और भी जगह पर वह नल लगाए जाते हैं उस नल में दोस्तो एक lock लगता है जिया दोस्तो वह लग इसलिए लगाते हैं ताकि उसे सिर्फ कुछी लोग use कर पाए सभी के लिए वह नल नहीं होता पर दोस्तो उस नल को use करने के लिए हमें चावी से पहले ताले को खुलना पड़ता है उसके बाद ही हम उस नल को operate कर सकते हैं पर दोस्तो आज मैं हम सभी plumber भाईयों के लिए एक नया विपकॉक लेके आया हूँ जिहां दोस्तो यह जो नया वाला विपकॉक है इसे भी locking विपकॉक कहते हैं पर दोस्तो इस नल में अलग से आपको lock लगाने की जरूरत नहीं है इस नल में already lock लगा हुआ होता है जिहां दोस्तो इस नल में जो lock है in build ही है और दोस्तो इस नल को operate करने के लिए आपको किसी तरह के नॉप को घुमानी की जरूरत नहीं है इस नल में नहीं दिया होता है डारेक्थ ही इस नल में lock लगा के ही इसे on off करना है जिहां दोस्तो जब भी आपको पानी यूज करना है तो उपर से आपको चावी लगाना है और on करना है फिर आपको off करना है तो जो पूरा procedure है इसको on and off करने का चाबी के थूरू ही कर सकते हैं तो दोस्तो यह जो नया वाला locking विपकॉक है पुराने वाले से काफी अच्छा है क्योंकि दोस्तो जो पुराना वाला विपकॉक है उसमें आपको नल के साथ साथ lock भी खरीदना पड़ता है अलग से पर दोस्तो यह जो नया वाले विपकॉक है इसमें आपको अलग से lock खरीदने की जरूरत नहीं है क्योंकि इसमें already lock लगा हुआ होता है और दोस्तो इस नया वाले locking विपकॉक की जो कीमत है 200 से लेकर 300 रुपे के अंधर ही बताया जा रहा है पर दोस्तो यह जो नया वाला विपकॉक है यह अभी market में available नहीं है उमेद दोस्तो बहुत ही जल्द यह जो locking विपकॉक है नया वाला market में मिलने लगेगा तो दोस्तो है ना कमाल का नया locking वाला विपकॉक तो क्या इस नया वाले locking विपकॉक के बारे में आपको पहले से पता था जिन प्लंबर भाईयों को इस नया locking विपकॉक के बारे में पहले से पता था वह प्लंबर भाई मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताए और जिनको नहीं पता था वह भी मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताए और यह जो नया वाला लॉकिंग विपकॉक है कैसा लगा यह भी मुझे जरूर बताना उम्मीद है दोस्तों आपको यह वीडियो बहुत ही अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगी होगी तो ज्यादा ज्यादा लाइक शेयर और कमेंट करना चैनल पे न झाली करों कि अच्छी ब्लासी करें वीडियो ओकाँ पाही होगी